बाईयो बेहनों, अपना किचन में आप सब कुमे स्वागत करती हूँ, आज हम बनाएंगे सम्मर्श पेशल शेक ताड़ फल में, ये ताड़ गोडा में हम तैयार करेंगे, आईए, डियर फ्रेंज, अपना किचन आपको अच्छा लगातू, साब्सक्राइब करने के लिए रेड बटन दबाईये, बाजु में बेल बटन भी ओ भी दबाखे रखिये, थाड़ फल लेने का टाइम, आप अमेशा ध्यान दीजिए, चोटी सी बाते, चोटा वाला लीजिए, गाईसा मुंडी में, मुंडी के साबसे, जैसे हाथ में आना चाहिए, तबी आपको उसकी फल नरम रहेगा, और जूसी भी रहेगी, आप मोटा वाला लेंगे तो, खड़क रहेगा उसकी फल, और जूसी भी नहीं रहेगी, इसलिए यह ध्यान दीजिए, और यह बदन के लिए भी नहीं है, फेस के लिए भी हम इस्तमाल कर सकता है, एकदम बेस्ट फेस मास्क की त इसमें से जूस आएगा उसमें से एक टीस्पून फेस में लगा के दस से पंदरा मिनिट के बाद दो एंगे तू एकदम चहरा चमकने लगेगा और स्किन की ड्राइनस चली जाएगी वो नहीं तू दो पीसस यह फल से लेके आप पीस के पेस्ट बना के फेस में मास की तरह लगा के दस पंदरा मिनिक के बाद दो के देखेंगे ना एकदम चहरा चमकने लगेगा और तंडा तंडा फिल करेंगे एकदम अच्छा लगेगा यह बेस्ट समर स्पेशल फेस के अब शेक के लिए मैंने जार में चोटी चोटी पीसस करके ले ली हूँ और चिल्ड दूद एक ग्लास मिला रही हूँ गरम करके तंडा करके फ्रीजर में रखे मैं दूद डाली हूँ तील बड़ी चमच देसी गूड मिला रही हूँ आप शकर इस्तमाल कर सकते हैं अनुसार आप शकर डाल दीजिए अभी मिक्सर में मैंने पेस्ट बना के ले ली हूँ और इसमें कितना दूद लगीगा वह हम मिलाएंगे चिल्ड दूद मिलाएंगे इसमें आप हनी भी मिलाके यूज़ कर सकते हैं बहुत ही अच्छा रहेगा और पोस्टिक बन जाएगा स्पून से अच्छी तरह से मिक्स करके दूबारा एक बार मिक्सर में गुमाके लेंगे हो गया अभी अभी ग्लास में हम सर्व करेंगे वो जो फाल ले उसको भी चोटा चोटा पीसस करके उसमें मिलाएंगे तबी वो बीच में आएगा तो बहुत ही अच्छा रहेगा बायो बैनो इस जरूर ट्रै करिये क्योंकि आइस्क्रीन इसके सामने हार जाएगा हार एक स्पून आपको हेवन फील करेंगे आप इतना अच्छा रहेगा मैं बोलने से पताने चलेगा आप एक बार जरूर ट्रै करके देखिये ये हेल्दी ड्रिंक आपको पसंद आया तो शेर करिये लाइक करिये सब्सक्राइब करिये बदन भी थंड़ थंड़ फील करेगा चैरा भी थंड़ थंड़ फील करेगा